आज हम शुरू करने वाले हैं Mufarradat अद्विया। जैसे कि आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि Mufarradat अद्विया के बारे में बताइए, कुछ भी याद नहीं हो पा रहा है, याद नहीं रह रहा है। तो Mufarradat अद्विया एक बहुत ही ज़्यादा डेंजर सब्जेक्ट है। डेंजर से रिलेटेड मेरा ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा ये बेकार सब्जेक्ट नहीं कह सकते, ठीक है। बस इतना है कि याद करने में थोड़ा मुश्किल है, लेकिन उसको आसान करना ही मेरा काम है, ठीक है, कि कैसे हम इजीली उसको याद कर सकते हैं, ठीक है। उसी के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा कि इसके शॉर्ट ट्रिक्स क्या हैं, कैसे हम Mufarradat अद्विया को इजीली याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत इजी कर दिया है मैंने, बिल्कुल इजी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरू से शुरू करेंगे Mufarradat अद्विया के लिए। सबसे पहले हम जानेंगे अद्विया के बारे में, ठीक है। अद्विया क्या है? देखिए, अद्विया के अंदर चार चीज़ें आती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कुल्लियात अद्विया, दूसरा है हमारा Mufarradat अद्विया, और उसके बाद है सैदला अद्विया, और एक और चौथा जो है यहाँ पे लिख देता हूँ मुरक्कबात अद्विया। तो इस ये इस तरह से चार होते हैं, ठीक है। सैदला अद्विया मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है चैनल पे, उसके बाद मुरक्कबात अद्विया भी मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, कुल्लियात अद्विया भी मैंने पढ़ा दिया था, लेकिन किसी वजह से वीडियोस डिलीट हो गए हैं, वो रिपीट में पढ़ा दूंगा। आज हम बात करेंगे Mufarradat अद्विया की, ठीक है। आज हम इसकी बात करेंगे। तो Mufarradat अद्विया शुरू करने से पहले Mufarradat अद्विया के बारे में हम इसकी जो है डेफिनेशन जान लेते हैं। Mufarradat अद्विया क्या है? अद्विया की एक ब्रांच है। Mufarradat अद्विया क्या है? अद्विया की एक ब्रांच है जिसके अंदर दवाओं के दवाओं के उनके बोटेनिकल नेम, उनकी Mahiyat और उनके Afaal, उनके जो है इस्तेमाल, उनकी Muzir Musleh और उनकी Badal और उनके Mashhor murakkab के बारे में तफसील से जो है डिस्कस किया जाता है, तफसील से बयान किया जाता है। उसको क्या कहते हैं? Mufarradat अद्विया कहते हैं, ठीक है। यानी कि दवाओं की जो मुफर्रद दवाओं के डिटेल में जानने को, उनकी एक एक चीज़ को, एक एक जो पार्ट्स हैं उनके बारे में जानने को, और उनके क्या क्या इस्तेमाल हैं, क्या क्या उसके जो है नुकसानात हो सकते हैं, क्या क्या उसकी डोसेज हैं, क्या उसकी मिकदार खुराक जिसको कहते हैं, वो सब क्या है, तो उसी को उसी के बारे में जानना क्या है, Mufarradat अद्विया कहलाता है, ठीक है। तो इसकी एक बेसिक सी डेफिनेशन हो गई, जो कि मैंने बुक से तो नहीं पढ़ी है, लेकिन मैंने जो है आप लोगों को यहाँ पर बताई है कि इसकी डेफिनेशन जो है ऐसी बन सकती है या ऐसी होती है, ठीक है। तो ये हो गई Mufarradat अद्विया की डेफिनेशन। अब बात करेंगे कि Mufarradat अद्विया के बिल्कुल स्टार्टिंग से, ठीक है। तो Mufarradat अद्विया के बारे में ये है Mufarradat अदविया, Mufarradat अदविया। तो Mufarradat अदविया के अंदर तीन चीज़ें, देखिए दवाएं जितनी भी होती हैं वो तीन ज, तीन जगह से जो है हासिल की जाती हैं। ये आपने कुल्लियात अदविया में अगर पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो चलो आगे पढ़ लेंगे। तो Mufarradat अदविया में सबसे पहले दवाएं तीन जगह से हासिल की जाती हैं। एक सबसे पहला होता है प्लांट ओरिजिन, ठीक है, जिसको हम कहते हैं नबाती दवाएँ, नबाती दवाएँ, ठीक है, नबाती दवाएँ। दूसरी होती हैं एनिमल ओरिजिन, जिसको कहते हैं हैवानी दवाएं, ठीक है, हैवानी दवाएं। और तीसरी होती हैं मिनरल ओरिजिन, जिसको हम कहते हैं मादनी दवाएं, ठीक है, या मेदनी दवाएं भी कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गई। तो 80 परसेंट जो होती हैं दवाएं वो इसमें आती हैं, नबाती दवाएं में, 10 परसेंट इसमें आती हैं और बाकी की 10 परसेंट ये होती हैं, ठीक है। तो ये 10 परसेंट और ये 10 परसेंट हम बाद में पढ़ेंगे। आज हम जिक्र करेंगे नबाती दवाएं जिसमें 80 परसेंट हैं, ठीक है। 80 परसेंट ड्रग्स इसी के अंदर आ जाती हैं, नबाती दवाओं के अंदर। तो नबाती के अंदर सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ पे बता दूँ। देखिए जैसे कि एक अब यहाँ पे हम बना लेते हैं, ये एक ट्री है, ठीक है, ये ऐसे एक ट्री है, ये इसके रूट्स आ गए, ठीक है, एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा गलत हो गया है, इसको हम अच्छे से कर लेंगे। इसको <clears throat> मान लीजिए इसके ऐसा ये ब्रांचेस निकल रहे हैं यहाँ पे ऐसा, और ये आगे जाके ऐसा, ठीक है, और ये ऐसा ऐसा बन रहा है, ठीक है, ये जा रहा है यहाँ पे ये, ठीक है, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे बस ऐसे ही समझ लीजिए। तो इस तरह से कोई ट्री है, ठीक है। उसके बाद ट्री में क्या होता है, देखिए सबसे पहले मान लीजिए यहाँ पे एक ये फ्लावर है इसका, ठीक है, फ्लावर को मैं एफ से बताऊंगा। और इसके बाद मान लीजिए यहाँ पे कोई एक फ्रूट्स लगा हुआ है, ठीक है, ये फ्रूट्स लगा हुआ है, इसको भी मैं एफ से बताऊंगा। तो एक फ्रूट हो गया, दूसरा क्या है उसके अंदर फ्लावर हो गया, तीसरा मान लीजिए उसके अंदर ऐसे लीव्स बने हुए हैं, ठीक है, यानी कि उसके पत्ते होते हैं, तो उससे दवाएं हासिल की जाती हैं। उसके बाद उसकी टहनियाँ होती हैं, शाखाएं जिसको कहते हैं, तो शाखाओं से दवाएं हासिल की जाती हैं। उसका जो है स्टीम होता है, यानी कि तना जिसको कहते हैं, उससे दवाएं हासिल की जाती हैं। उसके जो है रूट होते हैं, जड़ जिसको कहते हैं, उससे दवाएं हासिल की जाती हैं, ठीक है। तो ये सब इसी तरह की दवाएं होती हैं। साथ में क्या है, मान लीजिए यहाँ पे इसका जो तना है या टहनी है, यहाँ पर अगर हम कट लगाएंगे, कुछ करेंगे तो वहाँ से दूध निकलेगा, तो उससे भी दवाएँ हासिल की जाती हैं।
तो एक चीज़ ये होती है। और साथ में जो है मान लीजिए इसका लीव यहाँ से अगर हम तोड़ेंगे, पत्ते को अगर उसको तोड़ेंगे तो उसमें से जो है दूध निकलता है, तो उससे भी दवाएं हासिल की जाती हैं, उससे उसको भी जो है इस्तेमाल किया जाता है दवा के तौर पर। तो जैसे कि आँख के अंदर होता है, आँख का पत्ता आप तोड़ेंगे तो उसके अंदर से दूध निकल निकलता है और वो दूध इतना ख़तरनाक होता है, अगर उसको किसी की आँख में डाल दिया जाए तो इंसान अंधा हो जाता है, उसको दिखना बंद हो जाता है। तो इसमें जैसे मान लीजिए इसका ये फ्लावर है, फ्रूट है, या इसके लीव्स हैं यानी कि पत्ते हैं, इसकी टहनियाँ हैं। अच्छा, कुछ दरख्तों में उसकी छाल, उसकी जो ऊपर की कवरिंग होती है दरख्त दरख्त की, वो वहाँ से निकाल कर जो है उसको भी दवा इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि दालचीनी, ठीक है, आपने घर में देखी होगी दालचीनी, तो वो दवा के जो दरख्त होता है, दरख्त के ऊपर का जो छिलका होता है उसको निकाल कर इस्तेमाल किया जाता है, वो भी होता है, ठीक है। तो ये इसकी टहनियाँ है या उसकी छाल है, ठीक है, या फिर उसका तना है, स्टीम जिसको बोलते हैं, या फिर उसकी रूट्स हैं। तो इन सारी चीज़ों को हम डिटेल में अलग अलग तरीके से पढ़ेंगे। आज जो हम जिक्र करेंगे वो करेंगे अदविया में कुछ भी शुरू करने से पहले सबसे पहले हम अगर उसके Headlines को अच्छे से जान लेंगे, अच्छे से पहचान लेंगे, तो और भी अच्छे से हमको समझना आसान हो जाएगा और भी अच्छे से समझ में आएगा। और जो स्टूडेंट अभी न्यू हैं, जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है, बिल्कुल फ्रेशर हैं और अदविया बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी चीज़ कहाँ है, किधर से जा रही है, क्या हो रहा है, तो उनको भी थोड़ा आसानी हो जाएगी। जिनको थोड़ा बहुत मालूम है, Headlines के बारे में जानते हैं, तो उनसे मेरा कुछ नहीं कहना है। अगर आपको मालूम है तो कोई बात नहीं है, ठीक है, आप दोबारा देख लीजिए और अच्छे से समझ में आ जाएगा, और नहीं देखना चाहते तो आपकी मर्ज़ी। तो सबसे पहले जो अदविया हम कोई भी एक ड्रग पढ़ते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, तो उसके अंदर सबसे पहले एक चीज़ हम पढ़ते हैं, वो है उसका बोटेनिकल नेम। बोटेनिकल नेम, ठीक है। सबसे पहले क्या पढ़ते हैं हम, बोटेनिकल नेम। तो हर दवा का एक बोटेनिकल नेम होता है, ठीक है। तो बोटेनिकल नेम जो है प्लांट में दिए जाते हैं ताकि जो है अच्छे से उनकी जो है स्टडी की जा सके, क्योंकि जो आपने नीट की जब तैयारी करते हैं तो उसमें भी आपने बहुत सारे प्लांट के बारे में, जैसे जो बोटनी होता है उसमें जो है इस बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो उससे जो है और अच्छे से याद रहता है। तो किसी भी प्लांट का अगर बोटेनिकल नेम याद होगा तो आप गूगल पर सर्च करके जो है उसके बारे में पूरी डिटेल ले सकते हैं। तो बोटेनिकल नेम जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले बोटेनिकल नेम जानते हैं, उसके बाद जो है उसका English name, English name उसका जानना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, English name. उसके बाद उसकी Family, Family उसकी Family इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर इसको याद भी नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन ये दो नेम ये ज़रूर याद होने चाहिए, एक तो बोटेनिकल नेम और उसका जो है English name याद होना चाहिए, ठीक है। एग्जाम में कई बार जो आपका अब तो एमसीक्यू का टाइम चल रहा है, एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं यूजी लेवल पे, तो एमसीक्यू में सबसे पहले खाली ये एक ड्रग दे देगा, उसका जो है बोटेनिकल नेम पूछ लेगा, तो इस तरीके से भी होता है। कई बार जो है उसके जो सिनोनियम्स पूछ लेगा, दूसरे दूसरे जो लैंग्वेज में नाम पूछ लेता है कि हिंदी में इसका नाम क्या है, इसका तमिल में नाम क्या है, तेलुगु में क्या है, कन्नड़ा में क्या है, तो वो सब इतना डिटेल में पूछता नहीं है वैसे तो, लेकिन English name आपको याद होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। English name और बोटेनिकल नेम, Family याद रहे तो अच्छी बात है, नहीं रहे तो कोई बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो ड्रग का सबसे पहला काम जो होता है, सबसे पहली चीज़ जो आपको मालूम होनी चाहिए वो होती है उसकी Mahiyat, ठीक है। वो क्या है, उसकी Mahiyat आपको याद होनी चाहिए। Mahiyat याद होना बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि वो ड्रग है कैसी ड्रग दिखती है, कैसी है, उसका शेप क्या है, उसका कलर क्या है, उसका साइज़ क्या है, ठीक है, और कहाँ से हासिल होती है, वो सब मालूम होना चाहिए। यानी कि मान लीजिए एक ड्रग है, प्लांट ओरिजिन है, ठीक है, यानी कि वो जो है ड्रग जो है वो नबाती है, सबसे पहले नबाती, ठीक है, नबाती है। नबाती के साथ साथ मान लीजिए अब उसमें नबाती में कितनी सारी चीज़ें, पत्ते हैं, फल है, फूल है, जड़ है, बीज है, तना है, छाल है, क्या है, वो सब मालूम होना चाहिए। मान लीजिए वो जो है एक सीड है, यानी कि बीज है, ठीक है, वो एक सीड है, ठीक है। अब सीड में सीड में कौन सा सीड है भाई, किस प्लांट का है, कहाँ से है, कौन सा कलर है, क्या है, वो सब उसके बारे में मालूम होना चाहिए। यानी कि मान लीजिए एक अजराकी है, अजराकी, ठीक है। अब अजराकी कैसा होता है, अजराकी जो है डिस्क शेप का होता है, यानी कि तवे के जैसा होता है थोड़ा सा, और उसका कलर कैसा होता है, ब्राउन या वाइट होता है। तो ये इसके बारे में जो है Mahiyat हमको मालूम होना चाहिए कि वो चीज़ है क्या। जब तक आपको मालूम नहीं होगा कि वो चीज़ क्या है तो उसके बारे में आप कुछ भी नहीं लिख सकते, कुछ भी नहीं बता सकते। तो Mahiyat सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Mahiyat आपको मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, Mahiyat से रिलेटेड ये है कि Mahiyat याद कैसे रखें, इतनी सारी चीज़ों की बहुत मुश्किल होती है। तो Mahiyat याद करने का सबसे अच्छा तरीका कि ये है कि उस ड्रग का एक पिक्चर अगर आपने देख लिया एक बार कि ये पिक्चर, हाँ ये चीज़ ऐसी दिखती है, तो उसके बाद आप जो है आसानी से याद रख सकेंगे, उसको कभी भी नहीं भूल पाएंगे। अब आप बोलेंगे पिक्चर इतने सारे कहाँ से लाना, क्या करना, तो उसकी आप टेंशन ना लीजिए। हर ड्रग का पिक्चर मैं आपको दिखा दूंगा कि ये ड्रग इस तरह की दिखती है और कहाँ कहाँ से हासिल होती है, कैसी होती है, वो सब आपको मैं दिखा दूंगा, जिससे जो है आपको याद रहेगा, आप कभी नहीं भूल पाएंगे, ठीक है। तो ये बात होगी Mahiyat की। अब दूसरी चीज़, Mahiyat के बाद जो एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, यानी कि जिसको यूनानी का बैकबोन कहा जाता है, वो चीज़ जो आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा होगा, ठीक है, तो वो है हमारे पास Mizaj, ठीक है। वो क्या है, वो है Mizaj. Mizaj को यूनानी का बैकबोन कहा जाता है। ये क्वेश्चन पीजी में अभी रिसेंटली पूछा गया, तीन दिन पहले, तीन चार दिन पहले अभी पीजी का एग्जाम हुआ है, तो उस एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया कि यूनानी का बैकबोन किसको माना जाता है, वो है Mizaj. तो हर दवा का एक Mizaj होता है, वो Mizaj जो है हमको हर दवा का पढ़ना ज़रूरी होता है, क्योंकि कुछ लोगों का, जैसे लोगों का Mizaj होता है, हर एक दवा का, ये, ये बोर्ड है इसका भी Mizaj होगा, ये एक मेरे हाथ में मार्कर है इसका भी Mizaj होगा, ये मेरे हाथ में जो है फ़ोन है इसका भी एक Mizaj होगा। हर चीज़ का एक Mizaj है इस दुनिया के अंदर, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, ठीक है। इसी तरह से इंसानों का Mizaj भी होता है। अब मान लीजिए एक दवा है, जैसे मैंने अजराकी का एग्जाम्पल ही लिया था, अजराकी जो है गर्म खुश्क होती है, ठीक है। अज़राकी गर्म खुश्क है, वो भी थर्ड डिग्री की है, ठीक है। तो अज़राकी गर्म खुश्क है, साथ में थर्ड डिग्री की है। तो अज़राकी के बारे में मान लीजिए कोई इंसान है वो गर्म खुश्क Mizaj का है, ठीक है। अब उसको हम गर्म खुश्क दवा ही देंगे तो उसके लिए थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, ठीक है। अज़राकी का काम क्या है? अज़राकी का काम, अज़राकी का Mizaj है गर्म खुश्क, और इसका काम क्या है? ये मुसक्किन असाब है, मुक़व्वी असाब है, ठीक है, नर्व टॉनिक है यानी कि। तो अब नर्व टॉनिक के लिए ज़रूरी नहीं है हम अज़राकी ही दें, नर्व टॉनिक दूसरे भी बहुत सारे हैं। तो अब मान लीजिए हम उसको सर्द खुश्क वाला नर्व टॉनिक देंगे तो उसके लिए अच्छा रहेगा, उसके लिए बेस्ट रहेगा। अगर हम उसको गर्म खुश्क वाला ही दे देंगे तो उसके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से जो है दवाओं को देखकर, इंसान के Mizaj को पहचान कर उसके हिसाब से दवाएं दी जाती हैं, इसलिए Mizaj जानना बहुत ज़रूरी होता है। और डिग्री इसलिए जानी जाती है कि वो दवा कौन सी डिग्री में रखी गई है, मतलब उसकी जो है टॉक्सिसिटी को देखते हुए, उसके Muzir असरात को देखते हुए जो है उस दवाओं की डिग्री बनाई जाती है। यानी कि मान लीजिए ये थर्ड डिग्री की दवा है, थर्ड डिग्री का मतलब है ये पूरी तरह से पॉइजन है, अज़राकी जो है पूरी तरह से पॉइजन है, ठीक है। इसीलिए इसकी जो क्वांटिटी होती है बहुत कम होती है, रत्ती में दी जाती है, चावल में दी जाती है, यानी कि जो चावल हम खाते हैं वही चावल, उसके एक चावल दो चावल के बराबर, या रत्ती में दी जाती है कि एक रत्ती दो रत्ती, इस तरीके से दी जाती है, क्योंकि ये पूरी तरह से पॉइजन है, ये थर्ड डिग्री में रखी गई है। इस तरह से फोर्थ डिग्री की जो दवाएँ होती हैं वो भी पूरी तरह से पॉइजन होती हैं। फर्स्ट डिग्री और टू फर्स्ट डिग्री और सेकंड डिग्री की दवाएँ जो होती हैं वो उनके Muzir असरात इतने नहीं होते हैं, यानी कि उनके Side effects इतने ज़्यादा नहीं होते हैं, इसलिए जो है उनकी क्वांटिटी, उनकी Dose जो होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा डिग्री उतनी कम Dose, जितनी आ, कम डिग्री उतनी ज़्यादा Dose, ठीक है। कम डिग्री यानी कि एक डिग्री है तो ज़्यादा Dose होगी, और अगर तीन या चार डिग्री है तो कम Dose होगी। तो इस तरीके से डिग्री बताई जाती है। और Mizaj का जो रोल है यहाँ पर वो इंसान के इंसान के Mizaj से जो है मुशाबहत है। तो यहाँ पे Mizaj का ये है। और दवाइयाँ जो होती हैं, दवाइयाँ Mizaj से असरअंदाज होती हैं इंसान के जिस्म पर। अगर यूनानी का कॉन्सेप्ट देखें तो दवाइयाँ जो होती हैं वो इंसान के जिस्म पर Mizaj के हिसाब से ही असरअंदाज होती हैं, Mizaj के अकॉर्डिंग। और किसी दवा का Mizaj जानने के लिए क्या करना पड़ता है कि दवा को इस्तेमाल करने के बाद, दवा के जो मान लीजिए किसी इंसान को दवा इस्तेमाल करने के बाद उसको गर्मी लगी, तो हमने उससे ये अंदाज़ा लगाया कि उस दवा का Mizaj जो है गर्म है, ठीक है। और अगर किसी किसी इंसान को दवा इस्तेमाल करने के बाद उसको जो है सर्दी लगी, तो हमने ये पहचान लिया कि उस दवा का Mizaj सर्द है। तो इस तरीके से जो है दवाओं का Mizaj पहचाने जाते हैं और इंसान के ऊपर उसके क्या असर अंदाज हो रहे हैं वो वो जाना जाता है, ठीक है। ये Mizaj ही है जिसका बहुत बड़ा रोल है। आगे हम इसको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे और इस Mizaj के बेस पर ही, इसी एक हेडलाइन के बेस पर ही जो है पूरे दवाइयाँ मैं आपको इतने अच्छे से समझा दूंगा कि आपको जो है Mufarradat में कोई भी दिक्कत या परेशानी नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट चीज़ हम देखेंगे, Mizaj के बाद हमारे पास आता है उसका Afaal यानी कि Action, ठीक है।
Afaal क्या है, ठीक है, Action, किसी भी दवा का Afaal क्या है, उसका Action क्या है, वो देखने देखेंगे सबसे पहले। ये Action इतना इंपॉर्टेंट है, इससे आप दो हेडलाइन में फ़ायदा हो सकता है आपको। एक तो Action आपको याद हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए कोई दवा नर्व टॉनिक है, जैसे मैंने अजराकी का ही एक एग्जाम्पल ले लिया, वही स्टार्टिंग से चला रहा है तो उसी को ले लेंगे, याद रहेगा अच्छे से। मान लीजिए अजराकी क्या है, अजराकी नर्व टॉनिक है, ठीक है। अजराकी यहाँ पर लिख देता हूँ, अजराकी एक नर्व टॉनिक है, ठीक है, अजराकी एक नर्व टॉनिक है, तो इसका Action क्या हो गया, नर्व टॉनिक। अजराकी का Action क्या हुआ, नर्व टॉनिक। अब हम अगर इसका इस्तेमाल लिखना चाहें, इसके Uses लिखना चाहें, ठीक है, इस्तेमाल या Uses, ठीक है, तो Uses लिखना चाहेंगे तो अब वो नर्व टॉनिक है, अब नर्व के जितने भी डिसीजेस हैं उसमें उसका इस्तेमाल हो सकता है। लाइक जैसे कि हम लिख सकते हैं फालिज, फालिज, लकवा, ठीक है, इस तरीके से, और ज़ोफ़े आसा, ज़ोफ़े ज़ोफ़े बा, ठीक है, ज़ोफ़े बा यानी कि जिसको जो है बाह की कमज़ोरी हो जाती है, यानी कि जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन जिसको कहते हैं, ठीक है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। यानी कि नर्व के अब जितने भी डिसीजेस हैं वो हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। मुकव्वी आसाब अपने हिसाब से यहाँ पे डाल सकते हैं, मुकव्वी आसाब, ठीक है, मुकव्वी आसाब, और हम यहाँ पे लिख सकते हैं मुहर्रिक आसाब, आसाब को मुकव्वी ताकत देने वाली, मुकव्वी आसाब, आसाब को ताकत देने वाली, नर्व को ताकत देने वाली, मुहर्रिक आसाब, आसाब को तहरीक देने वाली, स्टिमुलेट करने वाली, ठीक है, मुहर्रिक मुहर्रिक आसाब, ठीक है। तो मुकव्वी आसाब, मुहर्रिक आसाब, तो इस तरीके से जो है हम इसके Action को अगर एक बार हमने जान लिया कि इसका Action ये है, तो उसके बाद जो हम डिटेल में लिख सकते हैं, अच्छी तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कोई दवा है, कोई दवा है, उसका Action है वो है स्टमक टॉनिक है, क्या है, स्टमक टॉनिक है या इंटेस्टाइन टॉनिक है, तो हम उसके बारे में स्टमक की सारी डिसीजेस और इंटेस्टाइन के डिसीजेस हम लिख सकते हैं, ठीक है। ये स्टमक टॉनिक है कोई, स्टमक टॉनिक, ठीक है, स्टमक टॉनिक, तो अब हम उसको उसके में लिख सकते हैं जैसे गैस्ट्राइटिस, गैस्ट्राइटिस में उसका इस्तेमाल किया जाता है, गैस्ट्राइटिस में उसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। या फिर अगर जो लंग्स के, सॉरी इंटेस्टाइन के जो डिसीजेस हैं उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे एंट्राइटिस, एंट्राइटिस, या फिर जो है उसके कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन में लिख दो कॉन्स्टिपेशन, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको स्टोमक के, स्टोमक अगर स्टोमक टॉनिक है, इंटेस्टाइन टॉनिक है, तो इंटेस्टाइन के, स्टोमक के सारे डिसीजेज वहाँ पे लिख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है Action अगर एक बार आपको मालूम हो गया तो उसका इस्तेमाल लिखने में ज़्यादा दुश्वारी नहीं होगी, ठीक है। ये पहला जो लेक्चर जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, जो पहली बात जो बता रहा हूँ, ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर इसको अच्छे से समझ लिया आपने तो फिर आगे कुछ भी मुश्किल नहीं होगी, याद करने में कुछ भी दुश्वारी नहीं होगी, ठीक है। अब उसके बाद जो है नेक्स्ट चीज़ हमारे पास आती है उसका Muzir असरात क्या होते हैं, ठीक है। सबसे पहले Muzir, Muzir क्या है, Musleh क्या है, ठीक है, उसका Badal क्या है, ठीक है, दवा का Badal क्या है, उसकी Dose क्या है, या कहूँ Miqdar e khurak क्या है, ठीक है, Dose या Miqdar e khurak. और उसके बाद Mashhor murakkab, Mashhor murakkab, ठीक है। अब सबसे पहले बात करेंगे Muzir की, ठीक है। Muzir क्या चीज़ है, यानी कि Side effects. किसी भी दवा के Side effects क्या होते हैं। अब जैसे मान लीजिए कोई दवा का इस्तेमाल करने के बाद उसके जो है Side effects, जो ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होंगे, सबसे पहले हम उस पर फोकस करें। वैसे तो एक दवा के बहुत सारे Side effects होते हैं, लेकिन जो सबसे जो पहले साइड इफ़ेक्ट आ रहा है या बहुत ज़्यादा ज़्यादा जो है साइड इफ़ेक्ट कर रहा है, कोई दवा का कोई बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, तो सबसे पहले हम उसी को पकड़ेंगे, उसी को फोकस करेंगे, ठीक है, Side effects में। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे हलीला हलीला बलीला आमला, ठीक है, हलीला बलीला आमला जो होते हैं, ये तीन ऐसी ड्रग्स हैं जो आंतों में मरोड़ पैदा करते हैं, ठीक है, ये आंतों में मरोड़ पैदा करते हैं। इनकी इनके मरोड़ से बचने के लिए, आंतों में मरोड़ पैदा ना करें, इससे बचने के लिए हम जो है उसको रोगने रोगने सुर रोगने जर्द में जो है उसको जो है चर्ब करते हैं। किसमें? रोगने जर्द। रोगन जर्द बोलते हैं घी को, जो घी आप खाने में खाते हैं वही घी की बात चल रही है, रोगन जर्द, ठीक है। तो रोगन जर्द में चर्ब करते हैं। चर्ब करने का तरीका क्या होता है, हाथों पे हम अपने जो है रोगन जर्द ले लेंगे, ठीक है, घी यानी कि ले लेंगे, और उसको जो है उसका जो सफ़ूफ, उसका जो पाउडर होगा हलीला बलीला आमला का, उसको हाथों में ले लेके थोड़ा थोड़ा ऐसे करके मसलेंगे, अच्छे से रगड़ेंगे तो वो जो है चर्ब हो जाएगा। और फिर जो है उसकी उसकी मुरक्कबात बनाए जाते हैं। मुरक्कबात बनाने के बाद जो है फिर जब हम उसको इस्तेमाल करते हैं तो फिर आंतों में मरोड़ पैदा नहीं होती है, तो उसके जो Side effects हैं उससे हम बच जाते हैं। तो ये एक तरीका है। वैसे और दूसरे भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, बहुत कम कम होते हैं, वो इतना ज़्यादा नहीं होते हैं, लेकिन जो मेन है, जो सबसे ज़्यादा है, उस पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है रोगन ज़र्द क्या हुआ, अब रोगन ज़र्द क्या हुआ, रोगन ज़र्द जो है इसकी Musleh हो गया, रोगन ज़र्द क्या हुआ, इसकी Musleh हो गया, ठीक है। यानी कि रोगन ज़र्द ने इसकी सलाह कर दी। Musleh क्या है, Musleh बना सलाह से, किसी की सलाह करने वाला, ठीक है। अब मान लीजिए मैं कहीं किसी जगह पर गलत हूँ, ठीक है, अब मैंने मेरे पेरेंट्स से कोई किसी बात में मशवरा लिया कि मैं इस जगह पर गलत हूँ, मैं क्या करूँ, तो मेरे पेरेंट्स ने मशवरा दिया कि आप ये गलत कर रहे हैं, ये ना करके आप ये कीजिए, तो मेरे पेरेंट्स ने मेरी सलाह की, ठीक है, तो मेरे पेरेंट्स मेरे लिए क्या हुए, Musleh का काम किया उन्होंने। इसी तरह से किसी दवा की सलाह करने वाला, सुलह करने वाला, वो क्या होता है, Musleh कहलाता है, ठीक है। मान लीजिए रो, रोगन ज़र्द क्या हुआ, रोगन ज़र्द जो है उसकी Musleh हुआ, किसकी, हलीला बलीला आमला की रोगन ज़र्द क्या हुआ, Musleh हुआ। और Muzir असरात उसके क्या हुए, Muzir असरात क्या हुए, जैसे रोगन रोगन ज़र्द और Muzir असरात क्या हुए उसके, आंतों में मरोड़ पैदा करना, ठीक है, आंतों में आंतों में मरोड़, आंतों में मरोड़ पैदा करना उसका जो है Muzir हुआ। और उसकी Musleh क्या हुई, सलाह किसने करी, रोगन ज़र्द ने कर दी, ठीक है। अब यहाँ पे ये बात हो गई इनकी Muzir की और Musleh की। अब यहाँ पे बात करेंगे Badal की, ठीक है। Badal क्या है, Substitute क्या है, ठीक है। तो Badal Badal पहले तो Badal, कोई भी दवा किसी दवा का Badal हो ही नहीं सकती, सबसे पहली चीज़, कोई दवा किसी दूसरी दवा का Badal हो ही नहीं सकती, ठीक है। अतिबा कराम ने कहा कि कोई भी दवा किसी दूसरी दवा का Badal नहीं हो सकती, ठीक है। अब मान लीजिए गोल्ड है, ठीक है, एक गोल्ड है, वैसे तो गोल्ड की भी दवाइयाँ बनाई जाती हैं, वो आगे हम जिक्र करेंगे, लेकिन गोल्ड का कोई Badal है नहीं है, उससे ज़्यादा कीमत वाली चीज़ें मौजूद हैं, उससे कम कीमत वाली हैं, लेकिन गोल्ड की कीमत की अगर एग्जैक्ट गोल्ड की बात की जाए तो वो मिलना मुश्किल हो जाता। एक एग्जाम्पल दिया है मैंने ऐसा, इसको ये मतलब बताइए कि ये ऐसा हो गया, ठीक है। इसी तरह से दवाओं का कोई भी Badal नहीं होता है, लेकिन अब अगर मान लीजिए Badal हमें लेना ही है हर हाल में, मान लीजिए वो दवा नहीं मौजूद है, अब हमें किसी भी हाल में Badal लेना ही लेना है, हमें जो है मान लीजिए कोई डिसीज़ है और हमें उसका Badal लेना है, तो अब जो है हमें जो है चाहिए दवा किसी भी तरह से, ठीक है, उसके बदले में वो नहीं है तो उसके बदले में कोई दूसरी दवा चाहिए, ठीक है, उससे चेंज करके। तो अब इसका तरीका ये बताया अतिब्बा कराम ने कि किस कोई भी दवा किसी दवा का Badal अगर हमें लेना हो तो उसका तरीका तो ये है, वैसे मान लीजिए आपने सर के दर्द की कोई दवा ली, ठीक है, अब सर के दर्द की दवा लेने के साथ साथ आप देख रहे हैं कि ये दवा सर के दर्द की है और ये मौजूद नहीं है, तो सर के दर्द की दूसरी दवा जिसका काम यही हो, सर के दर्द को कम करना हो, वो दवा ले ली जाए, ठीक है, तो वो उसका Badal हो जाएगा, ठीक है, यही तो तरीका है, लेकिन एग्जैक्टली ये नहीं है, ठीक है। अब अतिबाओं ने ये क्यों किया ये मेरे भी समझ में नहीं आया आज तक, एग्जैक्टली ये नहीं है, ठीक है। मान लीजिए सर के दर्द की दवा आप ले रहे हैं और सर के दर्द की दवा वो वाली मौजूद नहीं है जो आपको चाहिए, तो उसके बदले में दूसरे सर के दर्द की दवा आपने ले ली, तो वो उसका Badal नहीं होगा, किसी भी हाल में नहीं होगा, ठीक है।
ये अतिब्बा कराम का कहना है, ठीक है, मैं मेरी तरफ से नहीं कह रहा हूँ तो, लेकिन देखने में लग रहा है कि ये बहुत बकवास बात है। अब ये क्यों है इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, डिटेल में जानेंगे। अब दवा का बदल अगर देखना है तो बदल अतिब्बा कराम ने ये बताया कि जैसे कि यूनानी में दवाएं Mizaj के अकॉर्डिंग असर करती हैं, Mizaj के Mizaj से जो है Action करती हैं, ठीक है। किसी दवा का Mizaj अगर गर्म खुश्क है तो गर्म खुश्क वाली ही दूसरी दवा ली जाए, ठीक है। पहला तो उन्होंने ये कहा, तो वो उसका बदल हो सकती है क्योंकि दवाएं Mizaj से असर करती हैं, बॉडी पर Mizaj से असरअंदाज होती हैं, ठीक है। और दूसरा ये बताया, मान लीजिए किसी प्लांट का आप रूट ले रहे हैं और रूट की दवा है, ठीक है, तो उसी प्लांट का उसी प्लांट का आप रूट ना मिल रहा हो तो उसका जो है स्टीम ले लीजिए, यानी तना ले लीजिए, ठीक है, या उसकी छाल ले लीजिए, उसका फ्रूट ले लीजिए, उसका सीड ले लीजिए, उसकी लीफ यानी कि उसके पत्ते ले लीजिए, उसकी टहनियाँ ले लीजिए, बहरहाल उसी फ्रूट उसी जो है दरख्त का कुछ ले लीजिए, ठीक है, अगर वो मौजूद हो तो, ठीक है। तो एक ये इसका बदल हो सकता है, ठीक है। तो अतिब्बा कराम ने बदल से रिलेटेड ये कहा। अच्छा, बदल की ज़रूरत आई क्यों, बदल की ज़रूरत किस लिए आई? बदल की ज़रूरत इसलिए आई कि मान लीजिए कोई दवा पहली बात तो दस्तयाब नहीं है जो हमको चाहिए, पहला तो रीज़न ये, ठीक है। दूसरा रीज़न ये है किसी दवा पर मान लीजिए कोई आ, जो हमारे रिलीजन हैं, ठीक है, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, इस तरीके से जो है कोई रिलीजन की पाबंदी लगी हुई है, धर्म की या फिर उसके जो है मज़हब की कोई पाबंदी लगी हुई है कि ये दवा खाना हराम है मान लीजिए, ठीक है, तो उस दवा को जो है इस्तेमाल करने से गरेज़ हो, उस दवा को इस्तेमाल नहीं कर सकता है तो उसके बदले में कोई दूसरी दवा इस्तेमाल कर ली जाए, एक ये है। मान लीजिए और कोई दवा बहुत ज़्यादा महंगी है, कोई आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता, उसको नहीं ख़रीद पा रहा है, तो उसके बदले में कोई सस्ती दवा मिल जाए तो इसलिए भी उसके बदल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। कोई दवा को हासिल करना बहुत मुश्किल है, बहुत दुश्वार है, इसलिए भी जो है उसके बदल इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। कोई दवा मान लीजिए बहुत दूर है, नहीं ला सकते ख़रीद कर या कहीं से नहीं मिल पा रही है, तो उसके बदले में जो है दूसरी दवा इस्तेमाल की जाती है। तो इस तरीके से जो है दवाओं के बदल की ज़रूरत पड़ती है, ये एक तरीका है। तो बदल के बारे में आपको अच्छे से मालूम हो गया होगा, तो इसके बारे में और मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। बदल से रिलेटेड बहुत लंबा हो गया बदल का, ठीक है, तो बदल आप समझ में आ गया होगा। अच्छा, एक चीज़ और छोटी सी मैं बता दूं बदल से रिलेटेड, हाँ मैं भूल रहा था, ठीक है। बदल से रिलेटेड एक चीज़ ये है कि मान लीजिए एक दवा है, एक दवा है ए, मार्कर थोड़ा परेशान कर रहा है यहाँ पर, मान लीजिए एक दवा है ए और दूसरी दवा है बी, ठीक है, एक दवा है ए और दूसरी दवा है बी। तो मान लीजिए एक दवा ए ए का बदल बी है, मान लीजिए ए का बदल बी है, ठीक है, ए का बदल बी है। लेकिन अगर आप कहें ए का बदल बी है तो बी का बदल ए होगा, ऐसा नहीं है, ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं चलेगा, ठीक है। तो ए का बदल अगर बी है तो बी का बदल ए किसी हाल में नहीं हो सकता, बी का बदल सी डी या कुछ और भी हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूँ आपको। तो ए का बदल अगर बी है तो बी का बदल कुछ कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, लेकिन और ए का बदल बी हो सकता है, इस तरीके से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक चीज़ क्यों है, ना ही तो Action देखा जाता है, ठीक है, और ना ही कुछ देखा, उसका एक तो Mizaj देखा जाता है सबसे पहली चीज़, और कुछ जगहों पर तो Mizaj भी मैच नहीं करते हैं, लेकिन दवा उसका दवा बदल होती है। ये इसके इसके ऊपर कॉन्सेप्ट क्या है ये आज तक समझ में ही नहीं आया कि कॉन्सेप्ट है क्या बदल का, ठीक है। कई बार अब जो मैंने आपको बताया कि दवाओं के Mizaj के हिसाब से देखा जाता है, जैसे कि गर्म खुश्क, तो गर्म खुश्क मान लीजिए ये भी गर्म खुश्क है और ये भी गर्म खुश्क है, तो ये इसका बदल हो गया, ठीक है। इस तरीके से तो आ, मैं समझता हूँ जितनी भी अदविया Mufarradat के अंदर जितनी भी अदविया हैं उसमें से नाइन्टी परसेंट दवाएँ गर्म खुश्क हैं, तो सारी दवाएँ एक दूसरे का बदल नहीं है, किसी भी हाल में नहीं है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर फिट नहीं होता जो मैंने अभी वो आपको बताया। अब क्यों नहीं होता वो मुझे भी नहीं मालूम है, अतिबाओं ने भी नहीं बताया, किसी ने नहीं बताया कि ये कॉन्सेप्ट क्या है बदल का। कोई भी दवा किसी भी दवा का बदल हो सकती है, चाहे उसका Mizaj मिलता हो नहीं मिलता हो, वो उस प्लांट के अंदर की हो या नहीं हो, ठीक है, वो वो Action वो वाला करती हो नहीं करती हो, लेकिन वो उसका बदल होती है। अब ये क्यों होती है ये भी नहीं समझ में आया। तो बदल का क्या करना, एक पूरा ये लिस्ट बनाना और उसके बदल जो है जितने भी हैं वो रट डालना, यही एक तरीका है और कुछ तरीका नहीं है, ठीक है। अब कुछ लोग बोलते हैं हम तो रटते नहीं हैं, समझ के पढ़ते हैं। तो अगर Mufarradat को जितना समझने की कोशिश करोगे इतना ये भाग जाएगा आपसे दूर, ठीक है। इसमें रटना ही एक ऑप्शन है। अब बोटानिकल नेम को आपको कैसे समझोगे, बोटानिकल नेम को रटना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। उसके Muzir Musleh जो है वो रटने ही पड़ेंगे और कोई तरीका नहीं है। बाकी जो समझने की चीज़ें हैं वो मैं यहाँ पर समझा दूंगा आपको, ठीक है। तो ये हो गया बदल के बारे में। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट चीज़ है हमारे पास Dose. Dose क्या होती है? Dose यानी कि उसके Miqdar e khurak, जैसे कि मैंने पहले भी बता दिया, अगर उसकी डिग्री ज़्यादा है तो Dose कम होगी, और Dose सॉरी और जो डिग्री कम है तो Dose उसकी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो Dose के बारे में मतलब उसकी कितनी मिकदार लेनी है, कितनी क्वांटिटी में लेनी है, वो उसके बारे में वो भी वही तरीका है, उसको लिस्ट बनाना और याद कर लेना। वैसे मैं डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा दे दूंगा, सारे हर चीज़ की एक लिस्ट बना के कि इसकी डोजेस क्या हैं सारे ड्रग्स की, जो जो ड्रग्स पढ़ाऊंगा मैं उसके बारे में डिटेल में उस दे दूंगा। थोड़े थोड़े ड्रग्स रोज़ पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे और शॉर्ट ट्रिक देखेंगे। उसके बाद आते हैं Mashhor murakkab. Mashhor murakkab में यानी कि उस दवा के जो दवा हम पढ़ रहे हैं मुफर्रद ड्रग, उसके उससे रिलेटेड मुरक्कब कौन कौन से मार्केट में अवेलेबल हैं, ठीक है। जैसे अजराकी का हमने एग्जांपल लिया था स्टार्टिंग में, तो अजराकी के कौन कौन से जो है कंपाउंड ड्रग हैं, कौन से मुरक्कब ड्रग हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं।